Hello dear students, welcome back to Organisedknowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 64 for class ninth, subject English है। और ये वर्कशीट आपके लिए ट्वेल्थ ऑफ जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है स्टूडेंट्स उसमें हम पॉम जो है हमारी द स्नेक ट्राइंग, इसको हम पढ़ेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग सी पॉम है। और वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है आज की वर्कशीट में। सो जो ये पॉम है, this poem is written by W W E Ross, ठीक है, उनके द्वारा लिखी गई ये पॉम है। और ये जो पॉम है जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई रॉस ने लिखी है, ये अनराइम्ड पॉम है, यानी इसमें कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, ठीक है। फ्री वर्स है, फ्री वर्स यानी कोई बिना किसी राइमिंग स्कीम के जो पॉम होती हैं उनको फ्री वर्स पॉम बोला जाता है। एंड विद अनइक्वल लाइंस, इसके अंदर जो लाइंस आप देखोगे तो अनइक्वल लाइंस हैं, क्लियर। और ये जो पॉम है इसमें जो पोइट हैं वो एक तरह से प्ली कर रहे हैं, यानी रिक्वेस्ट कर रहे हैं ह्यूमन बीइंग को कि हमें जो, जो स्नेक है उसको जो है उसके साथ अच्छा ट्रीट करना चाहिए, ठीक है। यानी अच्छा ट्रीट करने का मतलब पोइट यहाँ पे बिल्कुल नहीं कह रही हैं कि आप स्नेक दिखे तो उसके साथ बैठ के आराम से जो है बातें करो, ऐसा नहीं है। वो कह रहे हैं कि स्नेक जो है वो हार्मफुल आपके लिए तब तक नहीं होगा जब तक कि आप उसको हार्म नहीं करते। तो यहाँ पे इस पॉम के थ्रू ये डिपिक्ट किया गया है कि जो स्नेक है वो तो खुद ही जो ह्यूमन बीइंग है उसका जो बहुत ही ज़्यादा कठोर एक नेचर है उसका शिकार हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे पोएट जो है वो क्या कह रहे हैं कि सभी स्नेक्स वो हार्मफुल नहीं होते हैं, सभी के अंदर पॉइजन नहीं होता है, सभी ह्यूमन बीइंग को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। तो इस तरह से जो पॉइंट है वो यहाँ पे ह्यूमन बीइंग से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें उनको देखते ही मारना नहीं चाहिए। तो इस तरह का मैसेज यहाँ पर कन्वे किया गया है। अब हम पॉइंट देखेंगे कि क्या इसमें दिया गया है। Snakes are thought to be fearsome symbol of death. Snake को क्या माना गया है कि एक तरह से सिंबल ऑफ डेथ है, यानी हमें बस हमारे दिमाग में क्या है कि स्नेक जो है वो हमें काट लेगा और हम मर जाएँगे, ठीक है। But in this poem the poet W W E Ross has depicted the snake as the victim. और लेकिन इस पॉम के थ्रू जो रॉस हैं वो क्या डिपिक्ट करना चाहते हैं कि स्नेक तो बेचारा खुद ही जो है क्या है शिकार हो जाता है, शिकार में जो है वो ह्यूमन बीइंग का शिकार हो जाता है। The snake who has been lying on the sandy bank of pond or a stream is trying to escape from the man pursuing it with a stick. कि जो स्नेक है जो कि सैंडी यानी पॉन्ड या स्ट्रीम जो है वहाँ पर, या सैंडी जो बैंक है यानी जो मिट्टी है उसके ऊपर जो है बैठा हुआ है, लेटा हुआ है, जैसे पड़ा रहता है और अपने आप को बचाने की कोशिश करता है, trying to escape from the man, आदमी से, pursuing it with the stick, यानी जो उसकी तरफ स्टिक लेकर जो है उसको मारने के लिए आ रहा है उससे अपने आप को बचाने की कोशिश करता है। ठीक है। As it gracefully glide away, gracefully का मतलब बहुत ही शानदार तरीके से, ग्लाइड अवे ऐसे मतलब ऐसे अपनी बॉडी को ऐसे कर्व बनाते हुए वो ग्लाइडिंग करते हुए आगे जाता है। Curving its thin body, thin long body, उसकी बॉडी जो है वो बहुत पतली सी लॉन्ग बॉडी होती है और उसमें कर्व बनाता हुआ वो भागता है। तो यहाँ पे उसकी बॉडी की जैसे कितनी ब्यूटीफुल उसकी बॉडी लग रही है उसको यहाँ पे पॉइंट एक्सप्लेन कर रहे हैं। ठीक है, ग्रेसफुल है और ग्लाइड्स अवे कर्विंग हो बनते हैं उसकी बॉडी में, थिन लॉन्ग बॉडी में। The snake looks very beautiful, snake जो है वो बहुत सुंदर लगता है। It glide through the water trying to escape from the stick, ये जो है वाटर के अंदर जो है क्या कर जाता है, ग्लाइड करता है थ्रू द वाटर, वाटर के ऊपर ऐसे भागता है अपने आप को स्टिक से बचाने के लिए, trying to escape from the stick, stick से खुद को बचाने के लिए। The poet plea to the, plea to the person attacking the snake to let it go over the water. यहाँ पे जो पोएट है वो uh, जो है एक तरह से रिक्वेस्ट कर रहे हैं ह्यूमन बीइंग को कि जो उस पर्सन को जो है यहाँ पे रिक्वेस्ट कर रहे हैं जो उसको मार रहा है कि इसको जाने दो, लेट इट गो ओवर, इसको यहाँ से जाने दो। And water, over the water, पानी के ऊपर से इसको जाने दो। Into the reeds to hide, reeds क्या होती हैं, रीड्स जो है ना ऐसे बुशी ब्रांचेज होती हैं, जैसे अगर आप देखो तो पानी के अंदर जो पौधे उग जाते हैं ना, घास फूस उग जाती है, वो वो जो है रीड्स है यहाँ पे। And water into the reeds to hide, hide hide का मतलब क्या होता है, छुपना। तो वो पानी के अंदर से जाएगा और उन जो, जो झाड़ियाँ हैं उनके अंदर जाके छुप जाएगा। एंड नॉट हर्ट इट, और किसी को ये नुकसान नहीं पहुंचाएगा। He highlights that it is a small green snake, वे जो है क्या है हाईलाइट कर रहे हैं उनकी उसकी जो खूबसूरती है उसके बारे में कि वो एक छोटा सा है, स्मॉल ग्रीन स्नेक है, हरा है, completely harmless even to small children, और कम्प्लीटली हार्मलेस है यानी स्मॉल चिल्ड्रन तक के लिए वो जो है हार्मलेस है, यानी बड़ों की तो छोड़ो, बड़ों की तो बात ही क्या है, वो तो बच्चों को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बच्चों के लिए भी वो हार्मफुल नहीं है। The snake lies on the sand until it is observe, snake जो है वो सैंड के ऊपर जो है लाइज यानी लेटा रहता है जब तक उसको कोई ऑब्जर्व नहीं करता, यानी जब तक उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। एंड इट चेज्ड अवे, ठीक है, जब तक कोई उसका पीछा नहीं करता या उसको जो है ऑब्जर्व नहीं करता। In the end it disappear in the ripple in the green reeds, और फिर क्या करता है आखिर में वो जो रिपल्स, रिपल्स यानी रिपल्स क्या होती हैं, ऐसे वेव्स जब बनती हैं पानी के अंदर, जैसे आप पत्थर फेंको तो उसके अंदर ऐसे वेव्स बनती चली जाती है ना, उनको रिपल्स कहा जाता है। तो क्या कहा गया है कि वो रिपल्स के अंदर से होता हुआ और ग्रीन रीड्स जो है, जो झाड़ियाँ हैं उनके अंदर क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा, चला जाएगा। The poet convey a beautiful message. Poet जो है यहाँ पे एक बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज कन्वे करते हैं that some time our reasoning often mislead us, कि कभी-कभी हमारी जो रीजनिंग है ना, यानी जो हम बात कहते हैं वो हमें मिसलीड करती है।
मैं आपको बताऊंगी एक न्यू ऐप के बारे में जो स्टूडेंट्स में काफ़ी जल्दी पॉपुलर होती जा रही है। चाहे कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ आए, बोर्ड्स हो या जी नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका सॉल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें इन these three easy steps. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें, अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें, अपने क्वेश्चंस का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट करें और Filo आपको 60 सेकंड्स में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
So guys, it's just simple. Have any question, just ask Filo. You can get 10% off by referral code OKE001. इस ऐप का डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। So just download Filo now. ठीक है, द स्नेक, जैसे हमने मिसलीड ये हमें क्या किया हुआ है कि जो भी स्नेक होगा बस वो उसके अंदर जहर होगा, पॉइजन होगा, वो हमें डसेगा, हम मर जाएंगे। तो ये मिसलीडिंग है। पॉइंट यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि ये क्या है, ये एक मिसलीडिंग है जो लोगों के अंदर है। The snake is a creation of nature. Snake एक नेचर की क्रिएशन है। And we are afraid of it, और हम इससे क्या है, हम इससे डरते हैं। We don't understand the beauty of nature and we tend to kill it. हम जो नेचर है उसकी ब्यूटी को समझना ही नहीं चाहते और बस हम उसको मारने लग जाते हैं। तो ये बातें यहाँ पे जो पॉइंट हैं वो बताते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि स्नेक दिखते ही उसको मारना है, ठीक है, वो भी एक जीव है और उसको हमें एक तरह से उसको हमें मारना नहीं है। तो अगर हम इन इन लाइनों को, इन चीज़ों को ध्यान से समझें तो यहाँ पर जो पोएट हैं वो स्नेक को एक तरह से as a human being treat कर रहे हैं कि हमें उसको जैसे हम दूसरे ह्यूमन बीइंग्स के साथ ट्रीट करते हैं बहुत ही काइंड बिहेवियर, उसी तरह से हमें उसके साथ भी जो है एक बहुत ही अच्छा व्यवहार करना चाहिए। Now read the extract given below and answer that the following, that answer the question that follow. अब आपको ये यहाँ पे एक्सट्रैक्ट दिया गया है पॉम से ही, ये इनको पढ़ के आपको जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर करने हैं। देखिए, the snake trying to escape the pursuing stick. अब यही हमने पहले भी समझा है कि जो स्नेक है वो अपने आप को, जो स्टिक है जो उसकी तरफ आ रही है, परसुइंग का मतलब होता है जो उसकी तरफ आ रही है उसको मारने के लिए, उससे वो क्या कर रहा है, बचने के लिए कोशिश कर रहा है। With sudden curving of thin long body, उस अपनी बॉडी में ऐसे जब जैसे उसको मारते हैं ना तो वो ऐसे एकदम से इकट्ठा होकर भागने लगता है।
एंड उसकी जो बॉडी है वो लॉन्ग है, थिन है। How beautiful and graceful are his shapes, कि कितनी सुंदर लगती है उसकी बॉडी जब वो इस तरह की शेप्स बनाता है, ग्रेसफुल लगती है। He glides through the water away from the stroke, वो वाटर के अंदर क्या करता है, ग्लाइड्स करता है, यानी ऐसे जो है फ्लोट करता हुआ चला जाता है। ओ लेट इट हिम गो, जाने दो उसको, ठीक है। पोएट क्या कहते हैं कि ओ लेट हिम गो, उसको जाने दो। तो ये थी हमारी बहुत ही अच्छी सी फॉर्म। अब हम देखिए क्वेश्चंस दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है choose the option that is not true as per the poet. तो आपको ऑप्शन चूज करना है जो कि पोएट के अकॉर्डिंग ट्रू नहीं है, that is not true as the, as per the poet, ठीक है। तो ए रहेगा snake is beautiful creature, B रहेगा snake is afraid, afraid of humans, तो आपको जो ट्रू नहीं है तो ब्यूटीफुल क्रिएचर है। C is afraid of humans, मनुष्य से डरता है, बिल्कुल डरता है। स्नेक इज हार्मफुल, ठीक है, ऐसा नहीं है कि, अ, पोएट के अनुसार स्नेक जो है वो हार्मफुल नहीं है। Snake is trying to escape, वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी। सेकेंड देखिए, to word gliding does not correspond to, gliding किससे कॉरस्पॉन्ड नहीं करता है। ग्लाइडिंग का मतलब क्या होता है, टू मूव स्मूथली, बिल्कुल हम इसको सिनोनिम ले सकते हैं। ड्रिफ्ट जो है, ड्रिफ्ट भी ऐसे ही होता है जैसे ग्लाइड कर रहे हैं, जैसे हम जो है फ्लोट करते हैं, ठीक है, तो वही मतलब है ग्लाइडिंग का भी। एंड, uh, इमर्स का मतलब क्या होता है, इमर्स का मतलब होता है डूब जाना, ठीक है, तो वो ग्लाइडिंग से सिनोनिम नहीं करता, डूब जाना और फ्लोट करना दोनों चीज़ों में डिफरेंस है। सो इसमें जो सेकंड, uh, का आंसर आपका हो जाएगा वो डी हो जाएगा, immerse is, uh, not correspond to the gliding, ठीक है। नाउ फर्स्ट में हमारा आंसर, uh, जो है क्या था, फर्स्ट में हमारा आंसर था सी। थर्ड है the poetic device used in the given stanza. अब इसमें आपको स्टेंजा में पोएटिक डिवाइस बताना है। तो इसमें देखिए कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, इस तरह की कुछ नहीं है इसके अंदर। तो इसमें जो है ना वो पर्सोनिफिकेशन हम कह सकते हैं, ठीक है। रिपीटिशन भी नहीं है यहाँ पे कोई, ठीक है, कॉन्सोनेंट जो है साउंड भी एलिट्रेशन हमें इस, इसमें जो है ज़्यादा दिखाई नहीं देता है अगर आप इस फॉर्म को ध्यान से देखें, ठीक है। तो इसमें जो मेन चीज़ है ना वो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे, जो है परसोनी, यहाँ पे आपको पर्सोनिफिकेशन दिया हुआ है। पर्सोनिफिकेशन क्या है यहाँ पे कि जो स्नेक है उसको एज ए ह्यूमन बीइंग जो है ट्रीट करके पोइट कह रहे हैं कि आपको उसको एज ए ह्यूमन बीइंग ही ट्रीट करना है। जो काइंड नेचर हम ह्यूमन बीइंग का की तरह, तरह की तरफ शो करते हैं, सेम उसी तरह से आपको इसको भी ट्रीट करना है। तो थर्ड का आंसर आपका सी हो जाएगा, पर्सोनिफिकेशन। क्लियर है, ये इसके अंदर पोएटिक डिवाइस रहेगा। नेक्स्ट देखिए, अब आपको यहाँ पे बहुत ही आसान से थ्री क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर हम करेंगे।
क्वेश्चन नंबर थ्री है why is a snake considered dangerous do you think all snakes are harmful तो snake considered dangerous as many species have venom that often kill a person ठीक है, उनके अंदर वैनम क्या होता है? पॉइजन तो जो कि किसी व्यक्ति को क्या कर देता है? मार देता है। But all snakes are not poisonous some of them are quite harmless ठीक है, सभी स्नेक्स पॉइजनस नहीं होते हैं, कुछ जो है उसमें हार्मलेस भी होते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है what does the poet try to convey in this poem जो पोएम है, उसमें जो पोएट है, वो क्या कन्वे करना चाहते हैं, क्या मैसेज कन्वे करना चाहते हैं? The poet conveys that the the message that we should not attack or kill animals ठीक है, हमें एनिमल्स को किल नहीं करना चाहिए even animals that may be venomous like snakes चाहे वो जो है स्नेक के जैसा कोई जहरीला ही एनिमल्स क्यों ना हो, हमें उनके ऊपर देखते ही उनको मारने के लिए नहीं दौड़ना चाहिए। नंबर फिफ्थ है how does the poet describe the beauty of the snake जो पोइट हैं वो स्नेक की ब्यूटी को कैसे डिस्क्राइब करते हैं? आंसर रहेगा the snake is small green and has thin long body जो स्नेक है उसके वो स्मॉल है ग्रीन है और उसकी बॉडी जो है वो लॉन्ग और थिन है। The the snake looks very beautiful when it glide through the water trying to escape from the stick तो जो स्नेक है वो बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है। जब ये वाटर से क्या करता है, वाटर के ऊपर से ग्लाइड करता हुआ अपने आप को स्टिक से बचाने की कोशिश करता है। तो इस तरह से पोइट जो है स्नेक की ब्यूटी को डिस्क्राइब करते हैं। सो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की इंग्लिश की वर्कशीट। आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.